हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GST के एक और नए वीडियो में। Registration under GST में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अमेंडमेंट ऑफ रजिस्ट्रेशन। इसका मतलब होता है कि जो रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन आपने फाइल करी हुई है या फिर अगर आप एक ऑलरेडी रजिस्टर्ड पर्सन हो तो उस केस में अगर आपको अपने रजिस्ट्रेशन में कोई चेंजेस करने हैं, कोई अमेंडमेंट करने हैं, तो वो चेंजेस आप किस तरीके से कर सकते हो, प्लस कौन-कौन से एरियाज में चेंजेस आपके लिए अलाउड होता है। तो ये सारा डिस्कशन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। ये टॉपिक हमारा कवर्ड होता है अंडर Section 28 of CGST Act. अब देखिए, इसके पहले मैंने आपसे Section 22, Section 23, 24, 25, 26 एंड 27 ये सारे टॉपिक मैंने आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर रखे हैं पिछले वीडियोस में। तो अगर आपने नहीं देखा है तो इनके वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप जाकर के देख सकते हो। सारे वीडियोस आपको सीक्वेंस में अपलोडेड वहां पे मिल जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है कि जो भी एरियाज में चेंजेस अलाउड होते हैं, मतलब रजिस्ट्रेशन के किसी भी फील्ड में अगर आपको चेंज करना है तो जो जो फील्ड्स में आप चेंजेस कर सकते हो वो सारी फील्ड्स को या फिर वो सारे एरियाज को दो कैटेगरीज में क्लासीफाई किया जाता है। पहली जो कैटेगरी हमारी होती है उसको हम बोलते हैं कोर फील्ड्स और दूसरी जो कैटेगरी होती है उसको हम बोलते हैं non core fields. Core fields की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहली जो कैटेगरी आती है वो होती है address of principal place of business और एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस। ये चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई है कि जब आपके पास में एक ही स्टेट में मल्टीपल प्लेसेस ऑफ बिजनेस होते हैं तो वहां पर आपके पास में दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप सेपरेट रजिस्ट्रेशन करवा लो हर एक उसका प्लेस ऑफ बिजनेस का, या फिर आप सिंगल रजिस्ट्रेशन भी ले सकते हो। लेकिन सिंगल अगर आप लोगे तो वहां पर आपको एक बिजनेस को, एक प्लेस ऑफ बिजनेस को principal place of business declare करना पड़ता है और बाकी की एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस वहां पे हो जाते हैं। तो अगर आप प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस या फिर एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस में से किसी का भी एड्रेस अगर चेंज करना चाहते हो तो वो आपका कोर फील्ड्स का पार्ट हो जाता है। एक चीज का ध्यान आपको यहाँ पर यह रखना होगा कि आपका जो भी एड्रेस आप चेंज करो वो विद इन सेम स्टेट ही होना चाहिए। जैसे मान लो अगर आपके पास में यूपी में जो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस या फिर एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस जो थी वो लखनऊ में थी, इसको चेंज करके अगर आप कानपुर करना चाहते हो तो तो अलाउड है, क्योंकि वो क्या है, विद इन सेम स्टेट है। लेकिन यहीं पर अगर आप कहो कि आप यूपी से चेंज करके अपने बिजनेस का एड्रेस दिल्ली करना चाहते हो तो ये चीज़ अलाउड नहीं होगी, क्योंकि जो रजिस्ट्रेशन होता है वो स्टेट बेस्ड होता है। तो अगर आपने स्टेट में करवाया हुआ तो इस केस में अगर आपको स्टेट चेंज आप कर रहे हो तो आपको अपना पुराना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा के नए रजिस्ट्रेशन वहां पर दिल्ली में जाके करवाना पड़ेगा। तो विद इन सेम स्टेट आपका जो चेंज हो रहा है एड्रेस का वो अलाउड होता है और वो होता है कोर फील्ड्स का पार्ट। इसके बाद इसमें दूसरी जो कैटेगरी आती है वो होती है legal name of the business. अगर आप अपना बिजनेस का नाम ही चेंज करना चाहते हो तो वो भी क्या है, वो भी कोर फील्ड्स का पार्ट यहाँ पे हो जाता है। इसके बाद तीसरा यहाँ पर आता है एडिशन, डिलीशन और रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर्स, डायरेक्टर्स, कर्ता, managing committee, board of trustees, chief executive officer और equivalent responsible for day to day affairs of the business. तो ये जितने भी ऑफिसर्स होते हैं या फिर पार्टनर्स होते हैं, अगर इनके नंबर में इंक्रीज या फिर डिक्रीज हो रहा है, मान लो कि अगर आपने आपकी जो फर्म थी वो रजिस्टर्ड थी यहाँ पर GST के अंडर में, चार पार्टनर्स आप लोग स्टार्टिंग में थे जब रजिस्ट्रेशन आपने लिया था। इन केस मान लो कि अगर आपका कोई पार्टनर यहाँ पर आप एडमिशन करते हो किसी पार्टनर का, तो चार से आपके पार्टनर यहाँ पर एक बढ़ करके पाँच हो जाएंगे। तो अगर आपके पार्टनर पाँच हो रहे हैं तो इसका मतलब आपके कोर फील्ड में यहाँ पर चेंज आ रहा है। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये हो सकती है कि मान लो चार पार्टनर आपके रजिस्ट्रेशन के स्टार्टिंग में थे, एक कोई पार्टनर रिटायर होने वाला है, तो रिटायरमेंट के टाइम पे भी यहाँ पर आपका चेंज होगा कोर फील्ड के अंदर में, तो उसमें भी एक तरीके का अमेंडमेंट आपको रजिस्ट्रेशन में अपने करवाना पड़ेगा। तो चाहे मैनेजिंग कमेटी के मेंबर हो, चाहे बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज हो, चाहे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो, तो कोई भी इस तरीके का मेंबर या फिर ऑफिसर अगर चेंज होता है, मतलब उनके नंबर में इंक्रीज या फिर डिक्रीज आता है, तो उस केस में भी आपको अमेंडमेंट करवानी पड़ती है। और ये चीज़ें होती हैं कोर फील्ड्स का पार्ट। अब अगर हम इसके बाद बात करें नॉन कोर फील्ड्स की, तो यहाँ पर जो भी फील्ड्स हम लोगों ने डिस्कस करी, इनके अलावा जितनी भी और फील्ड्स होती हैं वो सारी की सारी नॉन कोर फील्ड्स के अंडर में आती हैं। जैसे name of day to day functionaries, उनकी ईमेल आईडीज, मोबाइल नंबर एटसेट्रा। तो ये सारी जो छोटी छोटी डिटेल्स होती हैं इनको हम काउंट करते हैं नॉन कोर फील्ड्स के अंदर में। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है कि अगर आपको कोर फील्ड्स में चेंज करना है, कोर फील्ड्स के कोई भी आइटम अगर आप चेंज कर रहे हो तो उसके लिए प्रॉपर ऑफिसर का अप्रूवल रिक्वायर्ड होगा। यहीं पर बात करें अगर नॉन कोर फील्ड की, तो यहाँ पर कोई भी अप्रूवल रिक्वायर्ड नहीं होता है। जैसे कोर फील्ड्स में आप क्या करते हो, आप जाते हो GST कॉमन पोर्टल पे, वहां पर आप अपनी एप्लीकेशन फॉर अमेंडमेंट सबमिट करते हो। सबमिट करने के बाद प्रॉपर ऑफिसर उसका वेरिफिकेशन करता है, उसको वेरिफिकेशन करने के बाद अगर वो सेटिस्फाई होता है तभी आपको अप्रूवल मिलता है। नॉन कोर फील्ड्स में ऐसा कुछ नहीं, आप GST कॉमन पोर्टल पे जाओ, अपनी एप्लीकेशन सबमिट करो, सबमिट करते ही वहाँ पे आपका जो भी आप चेंज करना चाहते हो वो चेंज वहाँ पे हो जाता है। अब आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान और रखना पड़ेगा कि अगर आप अपने लीगल नेम ऑफ बिजनेस या फिर अगर आप addition deletion of any stake holder करते हो, तो ये जो दो पर्टिकुलर में आप चेंज कर रहे हो ये आपके हर एक रजिस्टर्ड बिजनेस के लिए एप्लीकेबल होंगे जो भी रजिस्टर्ड है अंडर द सेम पैन। तो यही बात यहाँ पर बोली जा रही है, change of these two particulars shall be applicable for all the registration of a registered person obtained under the same PAN. तो ये चीज हम लोगों ने यहाँ पर समझ ली कि कौन कौन सी कोर फील्ड्स होती है, कौन सी नॉन नॉन कोर फील्ड्स होती है, किसमें अप्रूवल रिक्वायर्ड होगा, किसके अंदर में अप्रूवल रिक्वायर्ड नहीं होगा। तो ये पूरा हमने यहाँ पर समझ लिया। अब इसके बाद हम लोग एक एक करके सारे Provisions को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले प्रोविजन की अगर बात करें तो ये बोल रहा है कि कोर एरियाज में अगर आप चेंज कर रहे हो, अपने कोर फील्ड्स में अगर आप चेंज कर रहे हो, तो जिस इवेंट की वजह से आप ये चेंज कर रहे हो वो इवेंट जिस डेट पर भी हुआ है उस डेट से लेकर के 15 डेज के अंदर अंदर आपको एप्लीकेशन फॉर अमेंडमेंट सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर देखिए यही चीज बोली गई, in case of change is in core areas in the registration application the taxable person will apply for amendment within 15 days of the event necessitating the change. कि मतलब जैसे मान लो कि अगर आपको पता है कि आपका एक पार्टनर जो है वो रिटायर होने वाला है, आपकी फर्म रजिस्टर्ड थी, आपको पता है कि आपका जो पार्टनर है वो रिटायर होने वाला है 10 जून को। तो 10 जून को अगर आपको पता है रिटायर होने वाला है तो 10 जून से लेकर के 15 दिन के अंदर अंदर, मतलब ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून तक आपको एप्लीकेशन फॉर अमेंडमेंट सबमिट कर देनी है। अब इसके बाद क्या होता है कि जैसे ही आपने एप्लीकेशन अपनी सबमिट कर दी तो सबमिट करने के बाद वो एप्लीकेशन फॉरवर्ड कर दी जाती है टू द प्रॉपर ऑफिसर, और ये ऑफिसर क्या करता है, आपकी एप्लीकेशन को या तो अप्रूव या फिर रिजेक्ट करेगा और अपना अप्रूवल या फिर रिजेक्शन आपको कम्युनिकेट करेगा within next 15 days of submission of application. जैसे कि मान लो एग्जांपल में अभी मैंने आपसे कहा कि 10 जून को आपका जो पार्टनर था वो रिटायर होने वाला था, तो 10 जून से लेकर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून तक आपके पास में टाइम है 15 दिन का, क्या आप वहां पर एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हो। आपने जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे सबमिट कर दी ट्वेल्थ ऑफ जून को, तो ट्वेल्थ ऑफ जून को अगर आपने सबमिट किया है तो इससे लेकर के 15 दिन यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून तक आपको प्रॉपर ऑफिसर का रिप्लाई मिल जाएगा कि वो आपकी एप्लीकेशन को अप्रूव कर रहा है या फिर वो आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर रहा है। अब यहाँ पे क्या होगा कि जो प्रॉपर ऑफिसर अगर आपकी एप्लीकेशन को अप्रूव कर देता है विद इन नेक्स्ट 15 डेज तब तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अगर उसको रिजेक्ट करना है आपकी एप्लीकेशन को तो बिना आपको नोटिस सर्व किए ये रिजेक्शन वो नहीं कर सकता। तो यहाँ पर यही बात बोली गई है, the proper officer shall not reject the application for amendment in the registration particular without giving the person an opportunity of being heard. यानी कि वो क्या इशू करके देगा आपको, show cause notice. Show cause notice का मतलब होता है कि वो आपको ये पूछेगा कि आपकी एप्लीकेशन हम क्यों ना रिजेक्ट करें, तो आप ये कॉज बताओ कि क्यों ना रिजेक्ट करें, उसको रीजन दो, तो उस केस में आपको नोटिस वहां पर इशू करके दी जाएगी और उसके बाद आपको उस नोटिस का रिप्लाई वहां पर प्रॉपर ऑफिसर को विद इन टाइम लिमिट करना पड़ेगा। इसके बाद में लास्ट में यहाँ पर यही बोल रहे हैं कि एनी रिजेक्शन और approval of amendment under SGST और UTGST Act shall be deemed to be the rejection और अप्रूवल अंडर CGST Act. तो अगर आपका अप्रूवल या फिर रिजेक्शन UTGST और SGST Act में हो जाता है तो वही अप्रूवल या रिजेक्शन आपका CGST Act के अंदर में डीम्ड हो जाएगा, मतलब इसके अंदर आपको अलग से कुछ फाइल करने की जरूरत नहीं है, आपका यहाँ पर ये डीम्ड अप्रूवल या फिर रिजेक्शन हो जाएगा। अब इसके बाद बात करेंगे हम लोग सब सेक्शन 2 की। सब सेक्शन 2 यहाँ पर बोल रहा है नॉन कोर एरियाज के बारे में। तो नॉन कोर एरियाज में मैंने आपको बोला कि प्रॉपर ऑफिसर का अप्रूवल रिक्वायर्ड नहीं होता है वहाँ पे। आप क्या करते हो, आप जाते हो GST कॉमन पोर्टल पे और GST कॉमन पोर्टल पे जाकर के आप अपने आप से एप्लीकेशन को सबमिट करते हो। जैसे ही आप एप्लीकेशन सबमिट करते हो वहां पर तुरंत ऑन स्पॉट अमेंडमेंट हो जाते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही आपने एप्लीकेशन सबमिट करी आपके तुरंत के तुरंत अमेंडमेंट हो गए, तो जो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो भी ऑन स्पॉट वहां पर अमेंड हो जाता है जैसे ही आप एप्लीकेशन को सबमिट करते हो, क्योंकि नॉन कोर एरिया थे, प्रॉपर ऑफिसर का अप्रूवल चाहिए नहीं था, तो जैसे आपने सबमिट किया तुरंत अमेंडमेंट हुए, तुरंत रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी आपका अमेंड हो गया। यही अगर हम बात करें कोर एरियाज की, तो वहां पर अप्रूवल की रिक्वायरमेंट होती है, प्रॉपर ऑफिसर को एप्लीकेशन भेजी जाती है, वो वेरीफाई करता है, उसके बाद ही चेंजेस होते हैं। इसके बाद अगर हम लोग बात करें सब सेक्शन 3 की, तो ये आपसे बोल रहा है any particular of the application for registration shall not stand amended with effect from a date earlier than the date of submission of the application for amendment on the common portal except with the order of commissioner. जैसे मान लो आपने एप्लीकेशन सबमिट करी ट्वेल्थ ऑफ जून को, तो आपका जो भी पर्टिकुलर में आप चेंज कर रहे थे वो जो इफेक्ट में आएगा वो इस डेट के मतलब ट्वेल्थ जून के पहले कभी भी नहीं आ सकता, या तो वो ट्वेल्थ जून या ट्वेल्थ जून के बाद इफेक्ट में आएगा, मतलब एप्लीकेशन डेट या उससे बाद वाली डेट पे ही इफेक्ट में आ सकता है, उसके पहले वाली डेट में कभी भी इफेक्ट में नहीं आ सकता। तो यही बात हमसे करी गई है सबसेक्शन थ्री में। इसके बाद अगर हम बात करें सबसेक्शन फोर एंड सबसेक्शन फाइव की, तो ये हमको वो सारे एरियाज बता रहा है जहां पर अमेंडमेंट अलाउड नहीं होता है, जैसे कि amendment can not be filed for change in PAN. तो आप एप्लीकेशन फॉर अमेंडमेंट नहीं फाइल कर सकते हो फॉर चेंज इन पैन, क्योंकि जो रजिस्ट्रेशन होता है GST के अंडर में वो पैन बेस्ड होता है, पैन कार्ड की डिटेल आप चेंज यहाँ पे नहीं कर सकते। दूसरी चीज यहाँ पर स्टेट भी आप चेंज नहीं कर सकते हो। जैसे मैंने आपसे कहा था ना कि आप कोर एरियाज में, कोर एरिया में था एक हमारा address of principal place of business and additional place of business, तो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस और एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस का आप एड्रेस चेंज तो कर सकते हो, विद इन सेम स्टेट ही आप चेंज करोगे। मतलब अगर जैसे मान लो यूपी में आपका है तो यूपी में आप लखनऊ से ले जाकर के कानपुर या फिर फैजाबाद उसको ले जा सकते हो, लेकिन विद इन सेम स्टेट ही आपका होना चाहिए। ऐसा नहीं कि यूपी से ले जाकर के आप उसको दिल्ली में शिफ्ट कर दो, क्योंकि इससे क्या होगा कि आप स्टेट चेंज अगर कर दे रहे हो तो आपने रजिस्ट्रेशन जो करवाया था वो स्टेट बेस्ड ही करवाया था, ठीक है। तो अगर आप ऐसा करते हो तो आपको यूपी वाले रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करवाना पड़ेगा और फिर आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन अपना करवाना पड़ेगा दिल्ली में। अब यहाँ पर हम लोग ये देखने वाले हैं कि किस प्रोसेस के थ्रू हम लोग अमेंडमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन अगर है या फिर अगर उसके पास में यूनिक आइडेंटिटी नंबर है तो उसको चेंजेस अगर करने हैं तो वो चेंजेस दो कैटेगरीज में होते हैं, एक तो नॉन कोर एरियाज में, दूसरा कोर एरियाज में। नॉन कोर एरिया में अगर आपको चेंजेस करने हैं तो आप डायरेक्टली GST कॉमन पोर्टल पे जाकर के एप्लीकेशन सबमिट करोगे और वहां पर आपका ऑन स्पॉट अमेंडमेंट हो जाएगा, यानी कि आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है वो अमेंड तुरंत हो जाता है जैसे आप एप्लीकेशन को सबमिट करते हो। कोर एरियाज की अगर हम बात करें तो कोर एरिया में जब भी आपको चेंजेस करने हैं तो वहां पर प्रॉपर ऑफिसर की अप्रूवल रिक्वायर्ड होता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जिस डेट पे भी इवेंट हुआ है चेंज वाला, उस डेट से लेकर के 15 डेज के अंदर अंदर आप GST कॉमन पोर्टल पे जाकर के अपनी एप्लीकेशन को सबमिट करते हो ताकि प्रॉपर ऑफिसर के पास में अप्रूवल आपको मिल सके। जैसे ही आप सबमिट कर दोगे एप्लीकेशन, तो एप्लीकेशन क्या की जाएगी, प्रॉपर ऑफिसर के पास में फॉरवर्ड की जाएगी। तो जब ये एप्लीकेशन प्रॉपर ऑफिसर के पास में पहुंचती है तो वो ऑफिसर ये चेक करता है कि जो अमेंडमेंट आप करवाना चाह रहे हो वो वारंटेड है या फिर नहीं है। वारंटेड का मतलब कि वो जरूरी एक्चुअल में है भी या नहीं है, और साथ में जो डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट करी है उसको वो कंप्लीट और करेक्ट है या फिर नहीं है। इन केस अमेंडमेंट उसको लगता है कि सही है, जरूरी है, वारंटेड है और जो डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट करी हैं वो भी कंप्लीट और करेक्ट है यहाँ पे, तो उस केस में वो आपको परमिशन ग्रांट कर देगा विद इन नेक्स्ट 15 डेज। और जैसे ही वो आपको परमिशन मिलती है आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट वहां पर अमेंड हो जाता है, इसका मतलब आपको अप्रूवल मिल गई।
लेकिन अगर उसको लगता है कि जो अमेंडमेंट आप करना चाह रहे हो वो वारंटेड नहीं है, वो ज़रूरी नहीं है, या फिर कोई डॉक्यूमेंट आपने सबमिट किया है वो कंप्लीट या करेक्ट नहीं है, तब फिर उस केस में क्या होगा, उस केस में वो आपको शो कॉज नोटिस सर्व करेगा विद इन फिफ्टीन वर्किंग डेज। और ये फिफ्टीन वर्किंग डेज स्टार्ट होंगे आपके एप्लीकेशन सबमिशन की डेट से। तो मतलब पंद्रह दिन के अंदर या तो वो अप्रूवल दे देगा, या तो पंद्रह दिन के अंदर अगर अप्रूवल नहीं दे रहा है तो वो आपको शो कॉज नोटिस सर्व करेगा। शो कॉज नोटिस का मतलब वो आपसे पूछेगा कि भैया बताओ आपका ये जो एप्लीकेशन है वो हम रिजेक्ट क्यों ना करें। तो जैसे ही आपको एप्लीके ये शो कॉज नोटिस मिलती है तो जो एप्लीकेंट है उसको जैसे ही शो कॉज नोटिस मिली तो इस केस में उसको क्या करना होता है, उसको रिप्लाई करना होता है वहां पर। तो पर्सन जो भी है वो अगर रिप्लाई कर देता है नोटिस का विद इन सेवन वर्किंग डेज, तो उस केस में ये रिप्लाई जो है वो किसको कर रहा है, प्रॉपर ऑफिसर को कर रहा है। तो प्रॉपर ऑफिसर ये डिसाइड करता है कि जो रिप्लाई किया गया है वो सेटिस्फैक्ट्री है या फिर नहीं है। अगर रिप्लाई सेटिस्फैक्ट्री उसको लगता है तो रजिस्ट्रेशन का जो अमेंडमेंट है वो यहाँ पर अप्रूव कर देगा। लेकिन इन केस मान लीजिए कि जो पर्सन है वो शो कॉज नोटिस का रिप्लाई नहीं करता है विद इन सेवन वर्किंग डेज, या फिर जो रिप्लाई उसने किया है वो प्रॉपर ऑफिसर को सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगता है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में उसकी एप्लीकेशन फॉर अमेंडमेंट जो है वो रिजेक्ट कर दी जाएगी। तो ये होता है पूरा हमारा अमेंडमेंट का प्रोसीजर। इसके बाद अब हम लोग बात करेंगे डीम्ड अप्रूवल ऑफ अमेंडमेंट की। देखिए डीम्ड अप्रूवल का मतलब क्या होता है कि जितना भी टाइम लिमिट फिक्स करके दिया गया ऑफिसर को, उस टाइम लिमिट के अंदर अगर वो कोई भी एक्शन नहीं लेता है, मतलब ना तो वो अप्रूव करता है ना ही वो रिजेक्ट करता है एप्लीकेशन को, तो इस केस में जो एप्लीकेंट है उसको डीम्ड अप्रूवल मिल जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये बोल रहे हैं if the proper officer fails to take any action within fifteen working days from the date of submission of the application और within a period of seven working days from the date of receipt of the reply to the show cause notice। तो मैंने आपको बताया था ना कि जिस डेट पे आप एप्लीकेशन सबमिट करते हो उससे लेकर के पंद्रह दिन के अंदर अंदर उसको अपना रिप्लाई दे देना है, मतलब उसको या तो अप्रूव कर देना आपकी एप्लीकेशन को, या तो अगर अप्रूव नहीं करा तो फिर वो आपको शो कॉज नोटिस देगा। शो कॉज नोटिस जिस टाइम पे उसको एप्लीकेंट को मिली उसके बाद वो क्या करता है, उस नोटिस का रिप्लाई करता है। जैसे ही रिप्लाई वो करता है, जिस डेट पे भी प्रॉपर ऑफिसर को उसके रिप्लाई मिलता है उस डेट से लेकर के सेवन वर्किंग डेज का उसके पास में टाइम होता है कि अगर वो चाहे तो एप्लीकेशन को या तो अप्रूव करे या तो फिर रिजेक्ट करे। लेकिन अगर वो कोई एक्शन नहीं लेता है तो इस केस में जो एप्लीकेंट होगा उसको डीम्ड अप्रूवल मिल जाएगा। इसके बाद में लास्ट में यही बोला जा रहा है कि जो सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है वो उतने ही एक्सटेंट तक अमेंड होगा जितने एक्सटेंट तक अप्लाई किया गया है। दूसरी चीज, ये जो अमेंडेड सर्टिफिकेट है ये जीएसटी कॉमन पोर्टल पे एप्लीकेंट को अवेलेबल करा दिया जाएगा, वहां से वो जाकर के इसको डाउनलोड कर सकता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये देख लिया कि अमेंडमेंट ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या होता है, क्या प्रोसेस होता है उसमें और कौन कौन से एरियाज में अमेंडमेंट अलाउड होता है। कहीं पर किसी भी पॉइंट में आपको डाउट आया हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करना मत भूलिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.